तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे क्या पूछा गया है। In what direction does the buoyant force on an object immersed in liquid act. तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो buoyant force लगता है किसी ऑब्जेक्ट पे, अगर हम उसे लिक्विड में डिप करें तो वो कौन सी डायरेक्शन में लगता है, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो इसको हम यहाँ पे एक एग्जांपल से समझेंगे। तो मान लो कि ये हमारे यहाँ पे क्या है, टब है, ये हमारे यहाँ पे क्या है, एक टब है, और इसमें हमारे यहाँ पे पानी भरा हुआ है, ये हमारे यहाँ पे क्या है, पानी भरा हुआ है, इसमें लिक्विड है। और यहाँ पे हमने एक मग ले रखा है, ये हमारे यहाँ पे क्या है, एक मग है, ये हमारे यहाँ पे मग है, और ये जो है हमारे यहाँ पे क्या है, टब है, और इसके अंदर यहाँ पे क्या भरा हुआ है, लिक्विड भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, लिक्विड भरा हुआ है। तो हमने यहाँ पे करा क्या, हम इसको नीचे की साइड क्या करेंगे, पुश करेंगे। ये जो मग है हम इसको नीचे की साइड पुश करते हैं। आपने देखा होगा रियल लाइफ एग्जाम्पल है ये हमारा। तो होता क्या है, यहाँ मग पे सारे डायरेक्शन पे क्या लगता है, फोर्स लगता है, सारे डायरेक्शन पे यहाँ पे फोर्स लगता है। बट जब हम यहाँ पे मग को यहाँ पे नीचे की साइड पुश करते हैं तो जो एक्चुअल buoyant force लगता है वो हमारे यहाँ पे क्या लगता है, इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। तो इसका जो अपोजिट डायरेक्शन होगा वो यहाँ पे क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन होगा। क्या होगा यहाँ पे, अपवर्ड डायरेक्शन होगा। तो वही हमें यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे जो आंसर में हम यहाँ पे क्या लिखेंगे वो मैं अब आपको बता देता हूँ। The buoyant force, the buoyant, the buoyant force on an object, on an object immersed, on an object immersed in a liquid, in a liquid acts in the vertically, acts in the vertically, acts in the vertically upward direction, upward direction. आप चाहे तो यहाँ पे ये वाला डायग्राम बना के उनको समझा सकते हैं कि अगर यहाँ पे जो buoyant force है वो यहाँ पे क्या लगता है, हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन में लगता है। जैसे कि हमने यहाँ पे क्या करा था, मग को यहाँ पे बाथ टब में नीचे की साइड पुश किया था, बट जो यहाँ पे फोर्स लग रहा था buoyant force वो अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था। जैसे कि आपने देखा होगा कि हम यहाँ पे मग्गा को पानी के नीचे डुबाते हैं, बट जो यहाँ पे फोर्स लगता है वो ऊपर की साइड उसको पुश करता है। तो हमें वहाँ पे पता चलता है कि जो buoyant force है वहाँ पे काम कर रहा है और वो कौन सी डायरेक्शन में कर रहा है, अपवर्ड डायरेक्शन में कर रहा है। तो होप आपको इस क्वेश्चन का जवाब मिल चुका होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।